Hello students, welcome to Pihuacademy. आज की जो वीडियो है इसमें हम बात करने वाले हैं Sri Dev Suman University का जो B.Ed entrance का पेपर हुआ है, इसमें हिंदी का पेपर हम सॉल्व करने वाले हैं। ठीक है, सामान्य हिंदी का कोड थ्री है इसका। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर दीजिएगा जिससे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। उसके अलावा अगर आपको ये पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे Telegram group को ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उसके अलावा मैंने जितनी भी वीडियोस अपलोड की हैं, मतलब पेपर सॉल्व करके और जो भी वीडियोस अपलोड किए हैं तो वो मैंने एक प्लेलिस्ट में ऐड कर दिया है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ से चेक कर सकते हैं। ठीक है, और आई बटन पे भी लगा दिए हैं। तो चलिए अब वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखिए यहाँ पे जो आपका क्वेश्चन है, क्वेश्चन है आपका चंद्रिका किस प्रकार का शब्द है। इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन बी आपका करेक्ट होगा। नेक्स्ट देखिए, निम्न में से कौन सा यौगिक शब्द है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए, ऑप्शन ए विज्ञान जो है ये आपका यौगिक शब्द है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, उसके बाद है आपका निम्नलिखित में से देशज शब्द कौन सा है। तो इसका जो राइट आंसर है वो है आपका ऑप्शन सी खिड़की। फिर देखिए, निम्न में से एकार्थी शब्द चुनिए। एकार्थी शब्द आपको बताना है, यानी कि एक अर्थ देने वाला। इसका right answer option A Radha. उसके बाद देखिए नेक्स्ट है, निम्नलिखित विकल्पों में से तत्सम शब्द का चयन कीजिए। इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी मर्म। नेक्स्ट है, क्रिया का मूल रूप को क्या कहते हैं। इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी धातु। नेक्स्ट देखिए, कवि का स्त्रीलिंग क्या है। कवि का जो स्त्रीलिंग है मतलब जो कवित्री है वो किस तरह से लिखा जाएगा, तो इसका बताना था हमें। राइट आंसर है ऑप्शन ए। ये मोस्टली पूछा जाता है और मोस्टली क्या होता है कि हम इस जो क्वेश्चन है इसे गलत ही करके आते हैं। ठीक है, मोस्टली लोग जो है वो गलत कराते हैं इस क्वेश्चन को। जो सेकंड वाला ऑप्शन है ना वो लिखाते हैं कवित्री में, तो इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन ए है। उसके बाद देखिए, परवर्ती का विलोम बताना था। इसका जो राइट आंसर होगा वो है ऑप्शन सी पूर्ववर्ती। नेक्स्ट देखिए, कृषिम का विलोम शब्द होगा। कृषिम का बताना था विलोम, इसका राइट आंसर ऑप्शन बी है नैसर्गिक। उसके बाद देखें दस, क्वेश्चन नंबर दस, सॉरी क्वेश्चन नंबर सिक्सटी, चंद्रमा का पर्यायवाची है। तो चंद्रमा का पर्यायवाची उपयुक्त सभी है, मतलब सुधांशु, विधि और मयंक तीनों ही चंद्रमा के पर्यायवाची हैं। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, दुर्गा का पर्यायवाची है। इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन ए है कामाक्षी। फिर देखें, कारू का खजाना से क्या अर्थ से क्या अर्थ है, यानी कि इसका क्या अर्थ है। तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी असीमित धन। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटी थ्री, पानी पानी होना का अर्थ है। तो पानी पानी होने का अर्थ क्या होता है, लज्जित होना। ठीक है, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी अत्यधिक लज्जित होना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शुद्ध वर्तनी का चयन कीजिए। तो यहाँ पर देखिए आपको शुद्ध वर्तनी बतानी है। तो शुद्ध वर्तनी में देखिए यहाँ पर निष्काम लिखा है, तो निष्काम किस तरह से लिखा जाएगा ये बताना है हमें। तो ऑप्शन सी करेक्ट है इसका। उसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फाइव, इसमें भी शुद्ध वर्तनी बतानी है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए।
नेक्स्ट देखिए, शुद्ध वर्तनी का चयन ही करना है, इसमें भी प्रादुर्भाव को बताना है कैसे लिखा जाएगा। इसका राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन बी। नेक्स्ट देखिए, समुद्र में लगने वाली आग को क्या कहते हैं? इसका राइट आंसर होगा बड़वाग्नि, ऑप्शन बी करेक्ट होगा। नेक्स्ट देखिए, शयन करने की इच्छा के लिए एक शब्द होगा। इसका राइट आंसर है आपका, ये क्वेश्चन नंबर सिक्सटी एट है, इसका राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन ए। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटी नाइन, जिस स्त्री का पति जीवित हो उसके लिए क्या आएगा? इसका राइट आंसर ऑप्शन बी सधवा। नेक्स्ट देखिए, हिंदी में किस विराम चिन्ह का प्रयोग सबसे अधिक होता है? तो देखिए वैसे तो अल्पविराम का प्रयोग होता है, लेकिन यहाँ पर अल्पविराम नहीं है, तो अल्पविराम के बाद जिसका भी सबसे ज़्यादा प्रयोग होता है वो हमें बताना है। तो यहाँ पर है ऑप्शन डी करेक्ट होगा, पूर्ण विराम। उसके बाद देखिए, उच्चारण का संधि विच्छेद कीजिए। यहाँ जो उच्चारण शब्द है इसका संधि विच्छेद करके हमें लिखना है। तो संधि विच्छेद जो है हमारा होगा उत प्लस चारण, ठीक है। तो ये क्या है, ये व्याकरण संधि है। तो यहाँ पर व्याकरण संधि है, यहाँ पे देखिए त जो है वो व्यंजन, सॉरी व्याकरण संधि कह रही हूँ, व्यंजन संधि है, तो व्यंजन के रूप में लिखा हुआ है उत प्लस चरण, ठीक है, चारण, उच्चारण। नेक्स्ट देखिए, सत्याग्रह का सही संधि विच्छेद होगा, तो सत्य प्लस आग्रह, ठीक, तो ऑप्शन बी करेक्ट होगा। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है, इसमें भी आपको संधि विच्छेद करना है। यहाँ पे देखिए संधि विच्छेद दिया हुआ है, संधि करके बतानी है, ठीक है। तो सुक्ति किस तरह से, सु प्लस सुक्ति, सुक्ति, सुक्ति किस तरह से लिखा जाता है, ऑप्शन सी करेक्ट होगा। नेक्स्ट देखिए रूपांतरण, रूपांतरण का संधि विच्छेद हमें करके बताना है कि रूपांतरण को किस तरह से संधि विच्छेद करके लिखा जाता है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, रूप प्लस अंतरण। नेक्स्ट देखिए, दिगंबर का सही संधि विच्छेद हमें बताना है, तो इसका होगा दिक प्लस अंबर, ऑप्शन ए करेक्ट होगा। फिर देखिए मलिन का विलोम शब्द होगा, मलिन का ऑप्शन बी करेक्ट होगा इसका, निर्मल। उसके बाद देखिए विवाद शब्द का विलोम क्या होगा? विवाद मतलब जो बहस होती है, ठीक है, विवाद कहते हैं उसे, तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन ए निर्विवाद। नेक्स्ट देखिए, अनुरक्त शब्द का विलोम क्या होगा? अनुरक्त शब्द का विलोम होगा विरक्त, ऑप्शन सी करेक्ट होगा। नेक्स्ट देखिए, शब्द शक्तियाँ कितने प्रकार की होती है? तो शब्द शक्तियाँ जो होती हैं वो तीन प्रकार की होती हैं, ऑप्शन बी करेक्ट होगा, ठीक है। इसके बाद देखिए, मूलतः स्थायी भावों की संख्या कितनी होती है? स्थायी भावों की जो संख्या होती है वो नौ होती है, ऑप्शन डी करेक्ट होगा। नेक्स्ट देखिए, विभत्स रस की स्थायी भाव क्या है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए चुपसा। नेक्स्ट देखिए, किस रस का स्थायी भाव विस्मय होता है? तो इसका जो राइट आंसर है, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी अद्भुत रस। नेक्स्ट देखिए, चौपाई के प्रत्येक चरण में कितनी मात्राएं होती हैं? इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी सोलह। नेक्स्ट देखिए, चरण कमल बंदो हरिराई में कौन सा अलंकार है? तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए रूपक अलंकार है। फिर देखिए, मनोनीलमणि शैल पर आतप पर्यो प्रभात, इसका राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन बी उत्प्रेक्षा। नेक्स्ट देखिए, हिंदी भाषा का विकास किससे हुआ है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए लौकिक संस्कृत से। तो हिंदी भाषा का जो विकास है वो लौकिक संस्कृत से हुआ है, लेकिन यहाँ पे क्या है कि मतलब संस्कृत भाषा से हिंदी जो भाषा है उसका विकास माना जाता है। उसके अलावा धीरे धीरे करके मतलब ये चेंज हुई थी, तो संस्कृत के बाद प्राकृत आई थी, फिर पाली आई थी, फिर अपभ्रंश आई थी, लेकिन मूल रूप से अगर हम कहें तो लौकिक संस्कृत से ही जो हिंदी भाषा है उसका विकास माना जाता है। नेक्स्ट देखिए, नाचिकेतोपाख्यान के रचे रचनाकार का नाम बताइए। तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन ए सदल मिश्र। नेक्स्ट देखिए, मध्य देश की भाषा के लिए सर्वप्रथम हिंदवी शब्द का प्रयोग किसने किया था? ऑप्शन बी करेक्ट होगा, अमीर खुसरो। नेक्स्ट देखिए, क्वेश्चन नंबर 89 है, देवनागरी लिपि किससे विकसित हुई है? इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए कुटिल लिपि। फिर देखिए, मुर्दों का टीला उपन्यास के लेखक का नाम है, तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है ऑप्शन सी रंगे राघव। नेक्स्ट देखिए, पृथ्वीराज की आंखें किस साहित्य विधा की रचना है? इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी एकांकी है ये। फिर है दुलाई वाला कहानी, सॉरी दुलाई वाली कहानी के रचनाकार हैं। इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी बंग महिला। फिर देखिए, अमीर खुसरो किस काल के कवि हैं? ये आदिकाल के कवि थे, ऑप्शन ए करेक्ट होगा। नेक्स्ट देखिए, यहाँ पे एक पंक्ति दी हुई है, ये पूछा है ये पंक्ति किसकी है, तो ये कबीरदास की पंक्ति है, ऑप्शन बी करेक्ट होगा आपका। नेक्स्ट देखिए, सूरदास किसके शिष्य थे? ये बल्लभाचार्य के शिष्य थे, ऑप्शन डी करेक्ट होगा। बाणभट्ट के आत्मकथा क्या है? बाणभट्ट के आत्मकथा की विधा पूछी है यहाँ से, तो ये एक जीवनी है, क्योंकि यहाँ पे देखिए नाम है बाणभट्ट की आत्मकथा, तो बाणभट्ट के बारे में लिखा गया है, तो लेकिन ये किसी और ने लिखा है, इसलिए ये जीवनी है। और जब अपने आप लिखी जाती है तो वो आत्मकथा होती है, ठीक है। जब हम अपने बारे में खुद लिखते हैं तो आत्मकथा यानी अपनी कथा हम लिखते हैं, और कोई और हमारे बारे में लिखता है तो वो आती है जीवनी के अंतर्गत, ठीक है। उसके बाद देखिए, साकेत के रचनाकार कौन है? साकेत के जो रचनाकार हैं वो है Maithili Sharan Gupt, option A correct होगा, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, कगार की आग उपन्यास की नायिका का नाम क्या है? कगार की आग की जो उपन्यास जो सॉरी नायिका है वो कौन है? गोमती, ऑप्शन सी करेक्ट होगा। फिर देखिए, उसर एकांकी के रचनाकार का नाम बताइए, तो वो है भुवनेश्वर, ऑप्शन डी करेक्ट होगा।
फिर आपका लास्ट क्वेश्चन है आपका, कोसी का कटवार कहानी के लेखक हैं। तो ये जो है ये है Shekhar Joshi, option D correct होगा। इसी के साथ यहाँ पर आपका पेपर कंप्लीट होता है। I hope video आपको पसंद आई होगी, तो वीडियो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं कि आपके कितने क्वेश्चन सही हुए हैं और बाकी के जो भी क्वेश्चंस हैं वो चेक करने के लिए या पेपर को चेक करने के लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स को चेक कीजिएगा, वहाँ पे आपको प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, तो वहाँ से आप और पेपर्स को भी चेक कर लीजिएगा। Thanks for watching.